Guys, welcome back to my channel NCERT Blaster. कैसे हो बच्चे लोग? Hope you are doing well, मज़े में होगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होगे। आज हम लोग जो है अपना ये चैप्टर आगे बढ़ाते हुए आपका स्टार्ट करते हैं, जो फर्स्ट है the French Revolution and the idea of nation. ठीक है, तो यहाँ से हमको क्या करना है, स्टार्ट करना है। चलो आगे चलते हैं फिर अपन। The first clear expression of nationalism came with the French Revolution 1789. आप सब लोगों ने फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में पढ़ा ही होगा, जो हम लोगों ने नाइन्थ क्लास में देखा था। ठीक है, तो उसमें था आपका लुइस सिक्सटीन था, जो कि वहाँ का किंग था, वो बर्बन डायनेस्टी का था। देन वहाँ पे नेशनल असेंबली आई, देन रॉबेस्पियर की गवर्नमेंट आई, जिसको हम रेन ऑफ टेरर बोलते थे। उसके बाद फिर हम लोगों ने नेपोलियन के बारे में पढ़ा। तो, तो ये सारी चीज़ें हमको शॉर्ट में अगेन पढ़नी है, तो देख लेते हैं आगे। France, as you would remember, was full-fledged territorial state in 1789 under the rule of an absolute monarch. तो 1789 तक के फ्रांस क्या था, एब्सोल्यूट मोनार्क था, मतलब वहाँ पे किंग का रूल था और मोनार्की चलती थी। आप सभी को पता होगा कि मोनार्की मतलब होता है किंग्स रूल। ठीक है, The political and constitutional changes that came in the wake of French Revolution led to the transfer of sovereignty from monarchy to a body of French citizens. ठीक है, तो क्या हुआ था कि जब लोगों ने रिवॉल्ट करना शुरू हुआ किया था, वहाँ पे जो थ्री क्लासेस थी, clergies, nobles and third estate, तो थर्ड स्टेट के लोगों ने जो था रिवॉल्ट करना शुरू किया था, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ टैक्स उन्हीं को देना पड़ता था। तो इस तरीके से फिर जो है वहाँ पे रिवॉल्यूशन शुरू हुआ और वहाँ पर क्या हुआ था, मोनार्की ख़त्म हुई थी और फ्रेंच सिटीजन्स की एक बॉडी बनी थी जिसको हम नेशनल असेंबली बोलते थे। The revolution proclaim that it was the people who would henceforth constitute the nation and shape its destiny. ठीक है, तो यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट uh, आया था, ये फंडा आया था कि रिवॉल्यूशन ने ये बोला था कि जो लोग वहाँ पे कंट्री में रह रहे हैं वही लोग वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन को फॉर्म करेंगे। From the very beginning, the French revolutionaries introduced various measures and practices that, that could create a sense of collective identity among French people. तो फ्रांस के लोगों ने क्या किया था, बहुत सारे ऐसे आइडियाज़ निकाले थे जो एक कलेक्टिव आइडेंटिटी को बताएगा। कलेक्टिव आइडेंटिटी मतलब होता है, कलेक्टिव मतलब होता है ग्रुप, तो बहुत सारे लोगों की, ग्रुप ऑफ पीपल्स की एक कॉमन आइडेंटिटी होगी। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल हम लोग जैसे इंडिया में रहते हैं तो हम में से कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई सिख है, कोई ईसाई है, लेकिन बात जब आती है कॉमन आइडेंटिटी की तो हम सब क्या है, हमारी कॉमन आइडेंटिटी होगी कि हम सब जो है वो इंडियंस हैं। इसी तरीके से एक कॉमन आइडेंटिटी निकाली गई थी कि वो फ्रांस के जो सिटीजन्स हैं वो सभी बराबर होंगे। तो ये कैसा था, the ideas of Le Parti मतलब the fatherland and ले सिटोइन मतलब द सिटीजन. ठीक है, ले पार्टी का मतलब, मतलब होता है फादर, फादरलैंड। ठीक है, उनको पितृभूमि, जैसे हमारे यहाँ क्या बोलते हैं हम, भारत माता को बोलते हैं ना कि हमारी मातृभूमि है, ठीक है, मदरलैंड है। उस तरीके से वो लोग फादरलैंड यूज़ करते थे एंड ले सिटोइन का मतलब होता था सिटीजन, ठीक है, सिटीजन, जैसे हमारे यहाँ नागरिक सिटीजन बोलते हैं ना, वैसे वो लोग सर मैडम वगैरह नहीं बोल के सब एक दूसरे को सिटीजन ही बोलते थे। Emphasize the notion of united community enjoying equal rights under a constitution, और सभी के सारे, सारे के सारे जो कम्युनिटी होगी, जो भी यूनाइटेड होगी क्या करेगी, इक्वल राइट्स को एंजॉय करेगी एक एक कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, ठीक है। A new French flag, the tricolour, was chosen to replace, replace the former sta-, royal standard, ठीक है। तो एक नया उनके यहाँ फ्लैग बनाया गया था, वो भी ट्राई कलर था, और उसने जो पुराना जो, अ, वो था रॉयल स्टैंडर्ड का जो फ्लैग था उसको रिप्लेस कर दिया था, उसको हटा दिया था। The state general was elected by the body of active citizens and renamed National Assembly, ठीक है। Again this is a very important point, I am going to mark it. The state general, state generally उन, जनरल उनका पार्लियामेंट टाइप से था, was a body of active citizens, ठीक है, एंड रीनेम्ड नेशनल असेंबली। देखो आ, क्या था ये स्टेट जनरल उनका पार्लियामेंट था जिसको एक्टिव सिटीजन्स वहाँ पे वोटिंग करते थे। अब भाई एक्टिव सिटीजन्स क्या होते हैं, तो एक्टिव सिटीजन्स मतलब मेल्स, ठीक है, ओनली मेल्स या मैन मेंबर्स जो कि 25 ईयर्स, अ, से अबव के एज हो और अपनी सैलरी, अपने 3 दिन की सैलरी के बराबर जो है वो टैक्स पे कर सकते हो, तो उन्हीं को एक्टिव सिटीजन्स बोला जाता था। All the mens below 25 years of age, या जो लोग, अ, टैक्स नहीं पे कर सकते थे अपनी 3 दिन की सैलरी के बराबर, या फिर पूरी की पूरी विमेन, इनको जो है पैसिव सिटीजन बोला जाता था। और इन लोग जो है, इन लोग, अ, इलेक्ट होके क्या फॉर्म किए थे, एक असेंबली फॉर्म किए थे, अ, which is known as National Assembly. ये इसको मैं मार्क करवा देती हूँ आपको, ये अगेन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये जो है आपका अगेन इंपॉर्टेंट है। क्या है ये भाई, नेशनल असेंबली, आप लोग देख पा रहे हो। चलो आगे चलते हैं। न्यू हाइम्स वाज कंपोज्ड, नए नए हाइम्स बन रहे थे, जैसे हमारे यहाँ बोलते हैं भारत माता की जय, उसी तरीके से उनके यहाँ भी हाइम्स बनते थे। Oaths taken and martyrs, uh, commemorated, ठीक है, तो ओथ वगैरह लिए गए थे और जो शहीद हुए थे उनको श्रद्धांजलि दी गई थी। इसके अलावा all in the name of a nation, और सारी चीज़ें किसके नाम पे हुई थी, नेशन के नाम पे हुई थी। देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, नेशनलिज्म आ रहा है, कैसे एक राष्ट्रीयता आती है सभी लोगों में कि हम सब एक ही नेशन के हैं करके। A centralized administrative system was put in place and it formulated uniform laws for all citizens within its territory. तो ये एक, मतलब इसमें ये बोला गया था कि सेंट्रलाइज्ड मतलब एक ऐसा एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम बनाया गया था जो पूरे के पूरे देश के लिए एक था और सभी सिटीजन्स के लिए वो इक्वल था, ठीक है। Uniform laws for all citizens, ठीक है, बोला गया ना कि फ्रांस की टेरिटरी के अंडर में जितने भी लोग थे उन सब के लिए एक ही सिस्टम था, यूनिफॉर्म सिस्टम था। Internal custom duties and dues were abolished and uniform system of weight and measure was adopted. मतलब इंटरनल जो कस्टम ड्यूटीज थी ना कि फ्रांस के ही एक जगह से दूसरी जगह पे जाना, उसको एबोलिश किया गया, हटाया गया। And uniform system of weight and measurement, वहाँ क्या होता था, फ्रांस के अलग अलग सिटीज़ में अलग अलग करेंसी चलती थी, तो उसको हटा के पूरे के पूरे देश में एक यूनिफॉर्म, एक सिंगल करेंसी लाई गई। जैसे इंडिया में क्या चलता है, रुपया चलता है जो सभी जगह पे चलता है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या था, अलग अलग चलती थी, तो उन सबको हटा के एक ही किया गया, जैसे यहाँ पर है। Regional dialects were discouraged and France at it as it was spoken and written in Paris became the common language of nation. देखो वहाँ पर भी क्या था, रीजनल लैंग्वेज थी, ठीक है, मतलब अलग-अलग एथनिक ग्रुप के या अलग-अलग, अ, समाज के जो लोग थे वो थोड़ी अलग-अलग लैंग्वेज भाषा बोलते थे, डायलेक्ट मतलब भाषा। तो उसको क्या किया गया, उसको बोला गया कि भाई आप अपनी भाषा अपने घर तक की ही रखो और जो भी मेन जो लैंग्वेज होगा आपस में कम्युनिकेशन का वो फ्रांस ही होगा, क्योंकि फ्रा-, जो है मतलब फ्रेंच ही होगा, क्योंकि पेरिस जो था वहाँ पे फ्रेंच लैंग्वेज यूज़ किया जाता था, ठीक है। The revolutionaries further declared that it was the mission and the destiny of France nation to liberate peoples of Europe from despotism, in, in other words to help other peoples of Europe to become nations. देखो क्या था, रिवॉल्यूशनरीज जो थे ना फ्रांस के, क्योंकि सबसे पहला स्ट्रगल फ्रांस में हुआ था, तो रिवॉल्यूशनरीज जो फ्रांस थे उन लोगों ने ये बोला था कि ये फ्रांस की किस्मत है कि वो दूसरे मतलब यूरोप के बाकी सारे नेशंस को भी लिबरेट करने में, आज़ाद होने में हेल्प करेगा और डिस्पोटिज्म को ख़त्म करेगा। यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है, क्या है, डिस्पोटिज्म। डिस्पोटिज्म मतलब होता है एक्चुअली में तानाशाही, ठीक है। डिस्पोटिज्म मतलब क्या होता है, तानाशाही। तो इसको क्या करेगा, ख़त्म करेगा। When the news of the events in France reached, reached the different cities of Europe, students and other members of educated middle class began setting, setting up Jacobin clubs, ठीक है। तो देखो जब फ्रांस के बारे में बातें जो है ना दूसरे दूसरे सिटीज़ में जाने लग गई थी कि किस तरीके से मतलब बाकी सारी एरिया में यूरोप के जाने लग गया था, तो वहाँ पर भी जैकोबिन क्लब्स बनने शुरू हो गए थे, ठीक है। Their activities and campaign prepared the way for French, French armies which moved into Holland, Belgium, Switzerland and much of Italy in 1790s. और फ-, अ, फ्रांस के बाद जो है कहाँ कहाँ पर और ज़्यादा, अ, इंडिपेंडेंट, अ, इंडिपेंडेंट की लड़ाई लड़-, लड़नी जा रही थी, ठीक है। इंडिपेंडेंस के लिए लड़ रहे थे लोग, इंडिपेंडेंट वॉर चल रही थी। बेल्जियम में था, हॉलैंड में था, स्विट्ज़रलैंड में था और इटली में था। With the out-, outbreak of revolutionary wars, the French armies began to carry the idea of nationalism abroad. और इसके अलावा यूरोप के अलावा और मतलब यूरोप कॉन्टिनेंट के अलावा हर जगह पे फ्रांस जो था ना वो नेशनलिज्म को फैला रहा था, बोल सकते हो। नेशनलिज्म के आइडिया को जो है वो फैलाना शुरू कर दिया था अलग-अलग देश में। और हम लोग भी कहीं ना कहीं इंडिया ने भी अपनी स्वतंत्रता की लड़ाई जो था ना, वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, वो फ्रांस से इंस्पायर होके किया है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Within the wide swath of territory that came under his control, Napoleon set about introducing many of the reforms that had already introduced in form. ठीक है, फ्रांस। अ, तो नेपोलियन के कुछ यहाँ पे रिफॉर्म्स हमको देखने हैं जो उसने इंट्रोड्यूस किया था यूरोप में। तो नेपोलियन क्या था, आप सभी को पता है कि नेपोलियन एक ऐसा पर्सन था, एक आर्मी डिक्टेटर टाइप से था वो, ठीक है, जिसने, अ, स्लेव ट्रेडिंग वगैरह काफ़ी ज़्यादा की थी और इसको लिबरल भी बोला जाता था। अ, मतलब कुछ हद तक कि उसके काम सही भी थे और उस, उसने कुछ कोड्स लाए थे, ठीक है, जिसको नेपोलियन कोड या फिर सिविल कोड बोलते हैं, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
Through a return to monarchy Napoleon had no doubt destroyed democracy in France. Napoleon ने क्या किया था, मोनार्की को फ्रांस में वापस ले आया था और वहाँ पर की डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय कर दिया था। But in the administrative field he had incorporated revolutionary principles in order to make the whole system more rational and efficient. और उसने क्या किया था कि अपने जो सिस्टम था, जो कि, अ, वो वाला सिस्टम जो था ना रिवॉल्यूशनरी प्रिंसिपल के बेसिस पे, जो वहाँ का फ्रांस का जो सिस्टम था उसको बहुत ही ज़्यादा यूनिफॉर्म और रैशनल और एफिशिएंट, मतलब कि एक सही सिस्टम बनाने की कोशिश की थी, ठीक है। और इसको क्या बोला जाता है, इसको बेसिकली बोला जाता है द सिविल कोड 1804। ये जो है ना द, uh, सिविल कोड ऑफ 1804, ठीक है। वेट अ सेकेंड, ये है आपका, इसको क्या बोला जाता है, usually known as the Napoleonic code. ये है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या हुआ था, did away with all privileges based on birth, did away with all privileges based on birth, मतलब बर्थ के बेसिस पे जन्म के साथ जो भी प्रिविलेजेस मिलती है, मतलब जो भी सुविधाएँ मिलती है, उसको क्या किया गया था, गिव अप कर दिया गया था, उसको छोड़, मतलब उसको बैन करवा दिया गया था। इस्टेब्लिश्ड इक्वालिटी बिफोर लॉ, और क्या इस्टेब्लिश करवाया था, इक्वालिटी बिफोर लॉ, मतलब कानून की नज़र में सभी पर्सन जो है वो इक्वल है। And secure the right to property, और राइट टू प्रॉपर्टी मतलब लोगों के पास प्रॉपर्टी होगी और वो उन्हीं की खुद की होगी, तो ये जो राइट है इसको सिक्योर किया था। This code was exported to the regions under, under French control. और ये जो कोड था ना नेपोलियन कोड या सिविल कोड ऑफ 1804, इसको बाकी कंट्रीज़ में भी एक्सपोर्ट किया गया था, मतलब बाकी कंट्रीज़ में भी इस आइडिया को फैलाया गया था, ठीक है, जो कि फ्रांस के कंट्रोल में थे। नेपोलियन जो था वो फ्रांस से रूल करते करते बहुत सारी कंट्रीज़ को अपने अंडर में कर लिया था उसने। In the Dutch Republic, in Switzerland, in Italy and Germany, Napoleon simplified administrative division. तो इन सारे जगहों पे नेपोलियन ने क्या किया था भाई, एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन को जो था वो सिंप्लीफाई किया था। किस तरीके से सिंप्लीफाई किया था देखते हैं। Abolish the feudal system and freed peasants from serfdom and manorial dues, ठीक है। तो इसने क्या क्या एबोलिश किया था, फ्यूडल सिस्टम मतलब टैक्सेशन सिस्टम को जो था बंद करवाया था, एंड पीजेंट्स को मतलब फार्मर्स को free from serfdom and manorial dues. तो ये जो होता था सर्फडम एंड मैनोरियल ड्यूज जो थे वो टैक्सेस थे, उनसे भी क्या करवाया था, इन लोगों को फ्री करवाया था, ठीक है। In the down to guild restrictions were removed, और जो थे बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस जो थे उनको भी रिमूव करवा दिया गया था। ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशंस, देखो ये जो मैं मार्क करवा रही हूँ इसको मैं अभी से ही, अ, इम्पॉर्टेंट बताती हूँ कि आपके एग्जाम में जो है इससे क्वेश्चंस बिल्कुल बनने के चांसेस है, ठीक है। ये जो नेपोलियन कोड है या नेपोलियन की ये सिविल कोड है, इससे इसको तो बिल्कुल छोड़ना ही नहीं है, स्किप नहीं करना है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
Transport and communication system were improved. Transport और कम्युनिकेशन सिस्टम को भी इम्प्रूव करवा दिया गया था ताकि लोगों को एक दूसरे से बात करने में या एक जगह से दूसरी जगह सामान लेके आने जाने में दिक्कत ना हो। Peasants, artisans, workers and new businessman enjoyed a new found freedom, ठीक है। तो ये जो क्लासेस थे ना, आर्टिस्ट हो गए, बिजनेसमैन हो गए थे, ठीक है, और इसके अलावा हो गए आपके वर्कर्स वगैरह थे, पीजेंट्स थे, इन लोगों को सब क्या हुआ था कि नया नया फ्रीडम मिल रहा था, इन लोगों को उभरते हुए फ्रीडम दिया जा रहा था इनको। Businessman and small scale producers of goods in particular began to realise the uniform laws, ठीक है। और जो बिजनेस वगैरह थे उसको थोड़ा सा ईजी कर दिया गया था क्योंकि सब जगह पे वेट एंड मेजरमेंट एक था, मतलब जो करेंसी थी वो एक ही टाइप की थी, तो इसलिए आसानी से सामान जो है वो लेन देन हो सकता था। उसके अलावा टैक्स वगैरह कम कर दिया था तो लोगों का बिजनेस में इंटरेस्ट भी बढ़ता जा रहा था। In particular began to realize that uniform laws, standardized weight and measure and common national currency would facilitate the movement and exchange of good and capital from one region to another, ठीक है। मतलब उसने ये बोला था नेपोलियन के हिसाब से कि यदि इक्वल वेट एंड मेजरमेंट होगा, लोगों को टैक्सेशन में फ्रीडम दिया जाएगा, ठीक है, पीजेंट्स को हो गया, स्मॉल बिजनेसमैन, वर्कर्स हो गए हैं, इसके अलावा ट्रांसपोर्ट ईजी कर दिया जाएगा, उन लोगों को कुछ फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी, तो बिजनेस जो है वो देश का बहुत ज़्यादा चलेगा, फ्रांस का बहुत ज़्यादा चलेगा, और उससे अल्टीमेटली प्रॉफिट किसको होना है भाई, वहाँ की जीडीपी वगैरह बढ़ेगी तो प्रॉफिट जो होना है वो हिटलर सॉरी नेपोलियन को ही होना है। तो इस तरीके से उसने क्या किया गया था, पूरी की पूरी कंट्री को, पूरे के पूरे फ्रांस को और उसके साथ फ्रांस के अंदर में जो भी नेशंस थे उन सबको क्या किया गया था, यूनिफॉर्म सिविल कोड उनमें स्टार्ट कर दिया गया था, जिसको नेपोलियनिक कोड भी बोलते हैं। और ये कब किया गया था, 1804 में, और किसने किया था, तो नेपोलियन ने किया था। इस बात को बिल्कुल इंपॉर्टेंट आप लोग मार्क करके चलो। However, in the areas conquered, the, the reactions of the local population to French rule were mixed, ठीक है। तो ऐसे ऐसे जो एरिया जिसको नेपोलियन ने कंक्वेर्ड कर दिया था, मतलब जीत लिया था, तो वहाँ पर क्या था, आ, मतलब जो लोकल पॉपुलेशन, जो लोकल वो थे ना लोग थे उनकी और जो फ्रांस की जो रूलिंग थी वो लगभग मिक्स टाइप की हो गई थी, कुछ इनकी बातें मानी जा रही थी, कुछ उनकी बातें मानी जा रही थी। Initially, in many places such as Holland and Switzerland, as well as in certain cities like Brussels, Mainz, Milan and uh, Warsaw, the French armies were welcomed as harbingers of liberty. ठीक है, तो इस तरीके से जो है इन लोगों को ये माना जा रहा था कि ये जो आ, मतलब जो फ्रांस के लोग हैं ना, इन लोग क्या कर रहे हैं कि इन लोग लिबर्टी को थोड़ा सा आगे बढ़ा रहे हैं टाइप से, ठीक है। तो इस तरीके से इन कंट्रीज में माना जा रहा था जो कि फ्रांस के सबऑर्डिनेट थे। But in the initial enthusiasm soon turn to hostility. देखो, हार्बिंगर्स ऑफ लिबर्टी का मतलब होता है कि बिगनर्स ऑफ लिबर्टी आप बोल सकते हो ईजी वर्ड में, ठीक है। लेकिन बाद में धीरे धीरे उनको पता चल गया कि ये जो हॉस्टिलिटी मिल रही है, ये जो अच्छे से ट्रीटमेंट मिल रहा है, as it became clear that the new administrative arrangement did not go hand in hand with political freedom. और धीरे धीरे पता चलता गया कि भाई ये जो शुरू में जितना अच्छा दिख रहा है ना नेपोलियन, वो उतना अच्छा है नहीं, इसके पीछे इसका अपना खुद का फ़ायदा है। पहले तो लिख रहा था कि ये हार्बिंगर से किसका लिबर्टी का मतलब हमको आज़ादी दिलाएगा, लेकिन बाद में इसमें दिक्कतें होने लग गई थी, ठीक है। इसके बाद फिर आपका increase taxation, censorship, forced conscription into French armies required to conquer the rest of Europe. देखो क्या हो रहा था, इसने बाद में क्या किया, शुरू में तो आज़ादी दी, देन इसकी क्या पॉलिसी थी, इंक्रीज टैक्सेशन, टैक्सेशन इसने बढ़ा दिया था। सेंसरशिप, सेंसरशिप मतलब होता है एक ऐसा लॉ जिसमें कोई भी मीडिया, प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, मतलब आपका प्रेस हो या फिर न्यूज़ चैनल्स हो या कोई भी पीपल जो है, पब्लिक जो है, पर्सन जो है, इंडिविजुअल, वो जो जिस भी जगह का जो हेड है ना, मतलब जैसे फ्रांस की कुछ बात चल रही तो फ्रांस का जो हेड है उस टाइम पे नेपोलियन था, तो उसके अगेंस्ट यदि वो कोई भी शब्द बोलता है, यदि कोई पॉलिसी नेपोलियन की अच्छी नहीं लग रही और वो उसका विरोध करता है, अपोज करता है, तो उसको क्या किया जाएगा भाई, उसको जो है डिटेन कर दिया जाएगा, उसको अरेस्ट करवा दिया जाएगा, ठीक है। Forced conscription into French armies, और उनको ज़बरदस्ती जो है फ्रांस के उसमें वो कर दिया जाएगा आर्मीज वगैरह में, required to conquer the rest of Europe. और बाद में इनको क्या ज़रूरत पड़ी थी, मतलब इनको ऐसा था ना, नेपोलियन को कि कैसे भी करके अपने अंडर में सारी चीज़ों को रखना, टैक्सेशन वगैरह बढ़ा दिया था उन्होंने, ठीक है। टैक्सेशन बढ़ाने के बाद सेंसरशिप लगा दिया था, लोगों को ज़बरदस्ती आर्मी में डाल रहा था क्योंकि उसको पूरे के पूरे यूरोप को कंक्वेयर करना था, जीतना था। All seem to outweigh the advantages of administrative changes, और ये सारी चीज़ें क्या थी, एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस थी। तो शुरू में क्या लग रहा था, जब नेपोलियन आया था तो शुरू में सब लोग खुश थे कि भाई हमको इतनी सारी प्रोविजंस दे रहा है, यूनिफॉर्म सिविल कोड कर दिया, इससे तो हमारे बिजनेस वगैरह बढ़ रहे हैं। लेकिन धीरे धीरे पता चला कि इसने सब चीज़ अपने स्वार्थ के लिए किया है और ये एक्चुअली में सबका बुरा ही कर रहा था, ठीक है। तो इस तरीके से आज जो हम लोगों ने फर्स्ट आपका पार्ट देखा है जो फ्रांस रिवॉल्यूशन के बारे में था, फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बारे में था, और इसको आप लोग और अच्छे से चाहो तो नाइन्थ क्लास के प्लेलिस्ट आप लोग चेक करके देख सकते हो, उसमें फ्रेंच रिवॉल्यूशन बहुत अच्छे से दिया हुआ है। बट अभी के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप यूनिफॉर्म सिविल कोड बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ो, ठीक है। और अब फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे, और आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आई हो। यदि फिर भी कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्लियर करो, और अच्छे से पढ़ाई करो, मज़े में रहो, मस्ती में रहो, हेल्दी रहो, सेफ रहो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो और जितना हो सके शेयर करो। तब तक के लिए good bye, take care, see you soon.